हाँ, चुनाव की प्रक्रिया अवश्य शुरू होने वाली है, तो जैसा पार्टी का आदेश होगा, पार्टी का आदेश होगा चुनाव लड़ने का तो अवश्य चुनाव लड़ेंगे। कोई नाली खड़ंजे जो सामान्य गांव की समस्याएं होती हैं, स्वच्छता की, वो सब मुद्दे हैंडल होने चाहिए। ये बात सही है कि मेरे पिता यहाँ पर निरंतर 45 वर्षों तक सक्रिय राजनीति करते रहे हैं कैराना में।
हेलो दोस्तों, मैं हूं शहजाद बदरी, आप देख रहे हैं Social justice network. और आज, आज हमने आपको कांधले का कार्यक्रम दिखाया था। इससे पहले हमने Mriganka Singh जो हमारे पास मौजूद हैं और मशहूर और मारूफ लीडर हुकम सिंह की लाडली पुत्री मानी जाती है। आपको बता दें कि ये घराना काफ़ी दिनों से और काफ़ी अरसे से एक सियासत में इनका बड़ा कदम रहा है और हुकम सिंह जी सात बार विधायक रहे और उन्हीं की ज़िंदगी में हमारे जो बीच बेटे हैं Mriganka Singh जी, इन्होंने इलेक्शन भी लड़ने का इरादा किया था। चलिए हम बात मुख्तसर करते हैं और आज हम 2022 के इलेक्शन मुद्दे पर बात करेंगे। Mriganka Singh से हम अपने Social justice network पर welcome करते हैं।
आदाब शहजाद।
अच्छा जी, आपने 2022 का इलेक्शन है और यूपी में किसान मुद्दा भी पीछे पिछली दफ़ा चला और बीजेपी सरकार का विकास का एक ऐलान है कि हम विकास के इलेक्शन पर इलेक्शन लड़ेंगे। आप किस मुद्दे पर इलेक्शन के लिए बीच में लोगों के उतरेगी?
अभी तो पार्टी ने कोई आधिकारिक घोषणा की नहीं है, तो हाँ, चुनाव की प्रक्रिया अवश्य शुरू होने वाली है, तो जैसा पार्टी का आदेश होगा, पार्टी का आदेश होगा चुनाव लड़ने का तो अवश्य चुनाव लड़ेंगे। और जहाँ तक बात है क्या मुद्दे होने चाहिए चुनाव के लिए, तो चुनाव के लिए मुद्दे हैं विकास, जो निरंतर गति से आगे बढ़ना चाहिए।
अच्छा, आपके पिता हुकम सिंह जी काफ़ी फील्ड में मशहूर और मारूफ लीडर थे और पहले आप बाहर रहा करते थे, इतना तजर्बा भी नहीं था, लेकिन अब तो काफ़ी तजर्बा भी हो गया लोगों के बीच में रहकर। क्या आपकी चाहत है 2022 में लोगों के बीच जाकर टिकट, बीजेपी के टिकट पर इलेक्शन लड़े?
ये तो पार्टी, भारतीय जनता पार्टी के विवेक पर निर्भर करता है कि वो किससे उम्मीदवार बनाती है। परंतु ये बात सही है कि मेरे पिता यहाँ पर निरंतर 45 वर्षों तक सक्रिय राजनीति करते रहे हैं कैराना में, और इसी कारण उनके प्रति कैराना की जनता का बहुत ही एक प्रकार से विश्वास भी था उनके प्रति और सम्मान भी था।
अच्छा, आपने कैराने के जो देहात की क्या समस्या लगती है जिस पर आप इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार हो? क्या बड़ी समस्या आपको यहाँ के लगती है?
कैराना के गांव में भी बहुत सारी मूलभूत सुविधाओं का अभी भी अभाव है, देहात में खास तौर पर। और जैसे वही नाली, खड़ंजे, जो सामान्य गांव की समस्याएं होती हैं, स्वच्छता की, वो सब मुद्दे हैंडल होने चाहिए।
तो आप उनको मुकम्मल कर पाएंगे अगर आपको टिकट मिलता है तो?
अवश्य, क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि डबल इंजन की सरकार है और मेरा पूर्ण विश्वास है कि आगे भी योगी जी ही सरकार बनाएंगे उत्तर प्रदेश में। तो अगर यहाँ से भी भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट विजयी होता है कैराना से, तो मेरे ख्याल से जो पिछले कुछ वर्षों में एक विराम सा लग गया है विकास की गति को, वो बहुत तीव्रता से आगे बढ़ेगा।
पिछली दफ़ा भी आपने इलेक्शन नहीं लड़ा था और प्रदीप चौधरी जी यहाँ से जीत चुके थे, क्या मजबूरी यही थी, क्या आपने क्यों नहीं इलेक्शन लड़ा था?
ये तो पार्टी का निर्णय था कि वो जिन्हें भी कैंडिडेट बनाएगी वही चुनाव लड़ेंगे। हमारी पार्टी में बहुत महत्वपूर्ण है अनुशासित रहना, तो पार्टी ने उन्हें एक मौका दिया।
अच्छा, हमने एक इंटरव्यू देखा, उसमें कुछ लोग कह रहे थे अगर हमारे नेता मृगांका सिंह जी को टिकट होता तो हम बीजेपी में रहेंगे, वरना हम बीजेपी को छोड़ देंगे, ऐसा हमने देखा था।
वो अति उत्साह में ऐसा कह रहे होंगे, और क्योंकि मेरे पिता के कारण, बाबूजी के कारण यहाँ पर मुझे भी बहुत ही स्नेह और क्षेत्र का आशीर्वाद प्राप्त है, तो वो मेरे प्रति बहुत ही स्नेह कारण से ही ऐसा कह रहे होंगे।
अच्छा मृगांका जी, आज रैली भी थी और काफ़ी भीड़ उसमें उमड़ी थी, आपने भी कुछ अपने लोगों से कुछ बातचीत की इस बारे में?
ये जन विश्वास यात्रा पार्टी का एक कार्यक्रम है और आप देख रहे हैं कितना अपार जन समर्थन स्वागत कर रहा है पार्टी की जन विश्वास यात्रा का। कैराना में भी आपने देखा होगा किस तरह से भीड़ उमड़ के आई और उन्होंने हमारे नेताओं का और जन विश्वास यात्रा को समर्थन भी किया और स्वागत भी किया उत्साहपूर्वक।
अच्छा जी, यहाँ पर अभी पिछले दिनों में जिस तरीके से बताया जाता है कि कानूनी जो है, कानून में बड़ी बेहतराई है पुलिस कार्रवाई में, इससे आप कितना संतुष्ट है? क्या योगी जी ने कानूनी व्यवस्था को अच्छा किया, क्या कहेंगे आप?
अगर आप कैराना की बात ही जानना चाहते हैं तो कैराना में भी अपराध पर पूरा नियंत्रण है और जो अपराधी तत्व हैं, आज वो योगी जी की चुस्त कानून व्यवस्था से घबराते हैं।
अच्छा, मरहूम हुकम सिंह जी की एक अच्छी आदत थी कि वो नॉलेज पर और नौजवानों पर बहुत ज़्यादा जो है ध्यान देते, जैसे उन्होंने कॉलेज और यूनिवर्सिटी वगैरह बनवाई। क्या आप इस उनके कदम को पूरा कर पाएंगे?
अगर कैराना की जनता मुझे अवसर देती है तो मैं उनके द्वारा जो यहाँ पे कार्य किए गए हैं, मैं उनको आगे ले जाने की पूरी चेष्टा करूंगी और मुझे विश्वास है कि मैं कर पाऊंगी।
Thank you, आपने हमें वक्त दिया।
Thank you.
ये थे मृगांका जी, जो हमने काफ़ी दिनों से चाहत थी कि इनसे मुलाकात की जाए और इनकी बातें आप तक बताई जाए, क्योंकि काफ़ी दिनों से ये इलेक्शन में नहीं आई, लेकिन इनके पिता और दिगा एक मशहूर लीडर हुकम सिंह जी इस फील्ड में रहा करते थे। तो thank you, जुड़े रहिए Social justice network के साथ, शहजाद बदरी के साथ।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट व शेयर करें और हमारे YouTube channel Social justice network को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें। अगर आपको हमारा काम पसंद आया हो तो आप हमारी मदद कीजिए। आप हमें फोन पे कर सकते हैं, डिटेल्स स्क्रीन पर दी गई हैं।